देखिए, अभी जो न्यूज छप रहे हैं वो राजनीतिक डायलॉगबाजी बहुत चल रहा है, क्योंकि चुनावी ईयर है। लेकिन ऐसा नहीं है कि न्यूज पढ़ेंगे तो उसमें कुछ व्याख्यात्मक जब पढ़ेंगे उसका तो उसमें बहुत इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगे। अब उस तरह के लेख को तो शामिल नहीं किया जा सकता न्यूज, तो उसको कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको पढ़ना, आप रेगुलर पेपर पढ़ रहे हैं तो पढ़ते समय जानकारी मिलेगी। जो हाईलाइटेड न्यूज़ है हम लेके आए हैं, लेकिन आप पेपर बिल्कुल इस न्यूज़ के हिसाब से तो पढ़िए ही, और साथ ही साथ आप पेपर में कुछ और भी इंफॉर्मेशन हैं जो राजनीतिक डायलॉग बाजी जरूर है, लेकिन अब घटनाक्रम है। अब मान लीजिए ममता बनर्जी को लेके कुछ छपा, सिंगूर को लेके, ठीक है, या उनके आने की सरकार में आने की जो कारण थे उन कारणों के बारे में छपा, तो वो सब संज्ञान पढ़ने से थोड़ा सा एक राजनीतिक अप्रोच भी, सोशल अप्रोच भी, आपको इकोनॉमिकल अप्रोच भी पता चलता है करंट में। तो वो न्यूज पढ़ेंगे तभी वो चीज़ों को पढ़ पाइएगा, ऐसे तो उसको शामिल यहाँ नहीं किया जा सकता। तो अभी जो सिचुएशन चल रहा है कि पॉलिटिकल न्यूज का कोई मतलब नहीं होता आपके एग्जाम के लिए, लेकिन उसके अंदर जाके पढ़ते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन मिलता है जो आपके काम के हो सकते हैं। तो आप न्यूज में कोई एक पेपर आपको कहे ही है लेने के लिए रेगुलर। तो कल से मुख्यमंत्री 7 दिनों की ब्रिटेन यात्रा पे जाने वाले हैं। कल मतलब चले भी गए होंगे, ठीक है। न्यूज में यही था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 7 मार्च को, आज कितना तारीख है, 7 ही है तो आज ही निकलेंगे, 8 मार्च है आज, 7 मार्च है, तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 7 मार्च को ब्रिटेन रवाना होंगे, यानी आज ही वो क्या हो जाएंगे, रवाना हो जाएंगे। और ब्रिटेन के स्कॉटलैंड के लिए वह बुधवार को पटना से दिल्ली जाएंगे और फिर दिल्ली से गुरुवार को उनकी लंदन की उड़ान होगी। तो ये न्यूज ध्यान रखिए। और जा किस लिए रहे हैं, करीब 7 दिनों की विदेश यात्रा है और वो जा रहे हैं वहाँ के साइंस सिटी के बारे में जानकारी लेंगे और आधुनिक तकनीक से निर्मित इस शहर का जायजा लेंगे। हो सकता है कुछ इस तरह के शहर डेवलप करने के मूड में हो बिहार में, ठीक है, इस कारण से उसका आइडिया लेने के लिए स्कॉटलैंड गए हों। तो एक तो कहाँ की यात्रा पे जा रहे हैं या हाल ही में आपके सीएम कहाँ की यात्रा पे रहे, किस विदेशी यात्रा पे रहे, तो उत्तर आपको क्या लेना पड़ेगा, ब्रिटेन। और किस उद्देश्य से गए थे वो भी आपको इस छोटे से न्यूज में मिल जाएगा। 5 साल में जीविका दीदियां बन जाएंगी लखपति, ये निर्मला सीतारमण ने कहा ऐसा कि अभी छपरा में केंद्रीय वित्त मंत्री ने 61,730 लाभुकों के बीच बांटा 1348 करोड़ का लोन।
तो अगर ये सब न्यूज पढ़ेंगे तो कहाँ पे कितना अनुदान किस रूप में दिया जा रहा है ये भी पूछ देता है, ठीक है। तो इसलिए इस छोटे से न्यूज को आपको पढ़ना जरूरी है। चूंकि ये छपरा में आके इस तरह की बात कर रही हैं तो आपके लिए ये और इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो पढ़ लेना है, ठीक है, इस न्यूज को भी। प्रमुख अन्न उत्पादक देशों की अनाज भंडारण क्षमता यहाँ पे एक डाटा में दिया हुआ है, और क्षमता का प्रतिशत कुल उपज के मुकाबले यहाँ 47 है। सबसे कम कहाँ पे है? भारत में ना है। उसके बाद चीन 107, यूक्रेन 114, फ्रांस 129, अर्जेंटीना 130, रूस 132, 148, ब्राजील, अमेरिका। इस फिगर को भी क्या रखिएगा, अन्न भंडारण में सबसे ज्यादा तो अमेरिका ही दिखाई दे रहा है, हम तो सबसे कम दिखाई दे रहा है, सबसे ज्यादा जनसंख्या वाले देश है, है कि नहीं? सबसे कम अन्न भंडारण है हमारा, तो अन्न भंडारण अमेरिका की तरह होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा अगर हायरार्की में कभी इन केस इस अप्रोच से प्रश्न आ जाए कि भाई अन्न भंडारण में सबसे ज़्यादा क्षमता किसके पास है, तो आप हायरार्की में भी ध्यान रखिएगा तो आंसर क्या है कर सकते। तो ये ग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है, जरूर नज़र रखिए, ऑब्जर्व कीजिए इसको, ठीक है। और आपके अखबार में होगा तो उसको ऑब्जर्व कीजिएगा, नहीं तो फिर तो ये तो यूट्यूब पर अपलोड हो जाना है, ठीक है। पटना, मुजफ्फरपुर व भागलपुर में प्लग एंड प्ले शेड्स का उद्घाटन होगा। 59 करोड़ रुपए की लागत से बिहटा में ई रेडिएशन सेंटर एवं एक्सपोर्ट पैक हाउस का लोकार्पण होने वाला है। 24 लाख वर्ग फीट के प्लग एंड प्ले शेड्स का उद्घाटन होने वाला है। और इसमें जब पढ़ेंगे तो छोटे छोटे बहुत इंफॉर्मेशन इसमें छुपे हुए, जैसे 106 करोड़ रुपए की लागत से Fatuha industrial area, Purnia industrial area तथा भागलपुर जिले के बरारी इंडस्ट्रियल एरिया में storm water drainage system, bituminous road तथा स्ट्रीट लाइट संबंधी योजना का शिलान्यास किया जाएगा। तो ऐसे ऐसे इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगे पढ़ते समय, तो आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे भी एक न्यूज है कि 31 करोड़ 98 लाख रुपए से मुजफ्फरपुर के मोतीपुर एवं पानापुर इंडस्ट्रियल एरिया में सड़क एवं पुल का निर्माण कार्य। इससे आपको निर्माण कार्य कहाँ कहाँ बिहार में किस किस रूप में चल रहा है, कितने लागत के साथ चल रहा है। 9 करोड़ 40 लाख रुपए की लागत से नालंदा, भागलपुर और गोपालगंज में जिला उद्योग केंद्र के नए भवन तथा बक्सर जिले में बियाडा कार्यालय, यानी कहीं ना कहीं बिहार सरकार उद्योग पर विशेष ध्यान देना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा जातिगत मानसिकता से ऊपर उठ सकते हैं अगर इस तरह के डेवलपमेंट में काम किया जाए। कल भी आप लोगों ने पढ़ा था कि भाई जातिवाद जैसी संकल्पना को थोड़ा बहुत अगर मेंटल स्तर पे कम किया जाए तो उसके क्या और कौन से ऐसे कदम उठाने होंगे। तो एक कदम उसमें ये भी था।
अनुच्छेद 21 संविधान का आत्मा है। ऐसे अंबेडकर साहब ने संविधान की आत्मा किसको कहा है? आर्टिकल 32 को, ठीक है। लेकिन अब यहाँ किस लेवल पे है कि अनुच्छेद 21 संविधान का आत्मा है, नागरिक की स्वतंत्रता सर्वोपरि है। आपको जीवन जीने का अधिकार आर्टिकल 21 से ही मिलता है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, निजता का अधिकार का भी व्याख्या जो किया जाता है आर्टिकल 21 के अंतर्गत ही किया जाता है। और इसी आर्टिकल के अंतर्गत 21A में शिक्षा का भी अधिकार शामिल किया गया है। और इसी आर्टिकल के अंदर वयस्क होकर आप अपने हिसाब से शादी ब्याह कर सकते हैं, जीवन जी सकते हैं, इसमें सब दिया है। तो इसको एक तरह से आप क्या कर लेंगे, रिपीट कर लेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अनुच्छेद 21 संविधान का आत्मा है और एक नागरिक की स्वतंत्रता सर्वोपरि है। अदालत ने कहा है कि हाईकोर्ट द्वारा इससे संबंधित मामलों पर शीघ्रता से फैसला नहीं करने से व्यक्ति इस बहुमूल्य अधिकार से वंचित हो जाएगा। तो इस न्यूज को पढ़िए, क्योंकि नहीं हो पढ़िएगा तो कम से कम आर्टिकल 21 आप जाके क्या कर लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा। वैसे भी बहुत प्रासंगिक आर्टिकल है, हमेशा पूछता ही रहता है इससे सवाल। नदी के नीचे चलने वाली भारत की पहली मेट्रो ट्रेन सेवा आज होगी शुरू। मतलब आज 7 तारीख, आज ही का न्यूज अगर होगा तो कल का न्यूज है। तो देख ले, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को पढ़ेंगे तो क्या इंफॉर्मेशन एक छोटे से न्यूज में मिल रहा है कि नरेंद्र मोदी बुधवार को कोलकाता में नदी के, एक तो कोलकाता में होगा, नदी के अंदर देश की पहली रेल परिवहन सुरंग में मेट्रो को हरी झंडी दिखाएंगे। उद्घाटन के साथ साथ ही हावड़ा मैदान से एस्प्लानेड तक मेट्रो सेवा शुरू कर दी जाएगी। दो स्टेशनों हावड़ा मैदान व एस्प्लेनेड के बीच सुरंग की कुल लंबाई 4.8 किलोमीटर है। इसमें 1-2 किलोमीटर या 1.2 किलोमीटर सुरंग हुगली नदी में और 30 मीटर नीचे है, जो इसे किसी भी बड़ी नदी के नीचे देश की पहली परिवहन सुरंग बनाती है। इसके अलावा हावड़ा मेट्रो स्टेशन देश का सबसे बड़ा या देश का सबसे गहरा स्टेशन भी होगा। यह सुरंग ईस्ट वेस्ट मेट्रो कॉरिडोर, ये ईस्ट वेस्ट भी ध्यान रखेंगे, कॉरिडोर परियोजना का एक हिस्सा है जो सेक्टर 5 से शुरू होती है और वर्तमान में सियालदह में समाप्त होती है। यानी कि एक छोटे से न्यूज में इतना इंफॉर्मेशन है कि अगर यहाँ से प्रश्न आ जाए तो छूटेगा नहीं। ठीक है, किस नदी पे बनाया गया है, कितना किलोमीटर का बनाया गया है, है ना, या देश का पहला आपका ऐसा मेट्रो कहाँ सबसे पहले चलाया गया है, ये सब सवाल अगर बनते हैं तो इसी छोटे से इंफॉर्मेशन से आप बना सकते हैं।
अभी देखे होंगे एक सप्ताह पहले BPSC ने एग्जाम लिया था एग्रीकल्चर वाला, ठीक है। हालांकि मैंने प्रश्न पत्र पूरा नहीं देखा है, लेकिन पेपर के हिसाब से बात कर रहे हैं कि BPSC कृषि परीक्षा में मुजफ्फरपुर बम कांड के बारे में पूछा, ठीक है। अब ये सब आपके मैगजीन में आएगा कि न्यूज़ से बन पाएगा। कुछ चीजें तो पेपर में छपती हैं, पेपर पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी चीजें जो मंथली मैगजीन है वहां नहीं मिलता है। ऐसे कई क्वेश्चंस हैं जो मैगजीन में ना मिलकर न्यूज़पेपर से क्या होते हैं, प्रेरित होते हैं। बहुत सारी घटनाक्रम सब न्यूज़पेपर के मैगजीन में आ जाएगा। तो BPSC की ओर से कृषि पदाधिकारी के लिए आयोजित परीक्षा में मुजफ्फरपुर बम कांड से जुड़ा सवाल पूछा गया। इसके अलावा यह भी सवाल था कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थित है। माने ये सब तो चलिए शुक्रवार को पहले दिन, माने अब उसका तो न्यूज पढ़ के सुनाने की जरूरत नहीं है। मेरा यही कहना है, राज्य के बाहर से भी आए हैं काफी परीक्षार्थी, तो इन लोगों का क्या हुआ होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि देखिए सवाल क्या क्या पूछा गया, मिशन दक्ष के बारे में भी पूछा गया, वाल्मीकि टाइगर के बारे में पूछा गया, और रोज मिशन दक्ष, वाल्मीकि टाइगर में आप कहीं ना कहीं पेपर में छप ही रहा था। और जो निकट में जो शिक्षक बने हैं अभी हाल में, उन सभी को अपना 4 बजे तक ड्यूटी देने के बाद बाद में मिशन दक्ष के अलावा वहीं के बच्चों को ट्यूशन देके क्या होना है, घर वापस आना है। तो ये सारी चीजें ऐसा तो नहीं थी कि चर्चा का विषय नहीं था। अब इसको मैगजीन में ढूंढेंगे कि पेपर अखबारों के माहौल में, इन्वायरमेंट में ये न्यूज क्या होता है, घुला हुआ है, और वहां से इन्वायरमेंट में घुला हुआ है। उसके लिए क्लास में बैठ के पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जागरूक रहने की आवश्यकता है, ठीक है। सर नहीं पढ़ाए थे वो बम, मुजफ्फरपुर बम कांड कर क्या क्या पढ़ाएंगे सर वो, तो नहीं अपना तो ध्यान रखिए, न्यूज में तो रहिए। एकदम से आप न्यूज पेपर अखबार देश दुनिया से दूर हो जाते हैं, कट जाते हैं। ये कौन सी पढ़ाई है? आपको 25 हम करंट पढ़े हैं तो 25 में 25, थोड़ा सा अगर माइंड को, ऑब्जर्वेशन लेवल को इस तरीके से इन्वायरमेंट्स में क्या चल रहा है उस पर अगर नजर नहीं रखिएगा तो प्रश्नों के प्रारूप देख लीजिए कैसे आ रहे हैं। और खैर इसके प्रति हम जब से पेपर का कटिंग आपको दे रहे हैं या काम कर, तब से आपको कुछ तो शुरू में तो BPSC के ही कुछ सवालों को सामने रख के आपको बताया था कि देखिए पेपर से कैसे पेपर आया है, और उसके लिए आपको तैयार रहना है। 2019 में मतदाताओं की भागीदारी रही अधिक, ये थोड़ा कंपेयर करके बताया गया है कि देखिए 2014 में 66.6% हो गया मतदान का प्रतिशत बढ़कर, और 2009 में कितना था, 70.7 करोड़ थे लोग 2009 कुल मतदाता, और ये परसेंटेज में है। 67.4% मतदाताओं ने 2019 के आम चुनाव में क्या किया, मतदान किया। तो 1962 में क्या था, 2019 में क्या है और 2024 में क्या होगा, तो इससे कंपेयर कर सकते हैं कि वोट का क्या 2014 में 66.6 रहा, तो 2019 में देख लीजिए बढ़ के कितना 1.4 लगभग 1% क्या हो गया, बढ़ गया। हो सकता है कि अब की आम चुनाव जो होगा 2024 में कहीं 68, 69 या 70 के आसपास चल जाए। तो ये आपको इसमें देखेंगे, सरकार गिरी तो गिरा, मतदान का प्रतिशत नहीं गिरा है। सरकार गिरेगी उठेगी, लेकिन मतदान का प्रतिशत धीरे धीरे क्या हो रहा है, चढ़ रहा है। तो कुछ ऐतिहासिक पहलू भी दिए हैं। सरकार गिरी तो गिरा मतदान का प्रतिशत। अगर सरकार गिरेगी तो माना कि यह रिकॉर्ड बता रहा है कि अगर सरकार गिरने वाली होगी तो मतदान का प्रतिशत गिरेगा, सरकार आने वाली होगी तो मतदान का प्रतिशत और बढ़ जाएगा। ये अपना एक सर्वे ही लोग करके बताते हैं। तो ये सब न्यूज़ से कंपेयर करके पढ़ते हैं ना, तो आपको आंकड़ों से संबंधित चीजें आपके सामने होती है और पिछले साल के मुकाबले इस साल की चीजों को लेके आप कंपेयर करने का एक बेहतर अप्रोच डेवलप कर पाते हैं। और यहाँ से अगर प्रश्न आ जाता है तो आप प्रश्न भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इस कारण से इस सब न्यूज़ पे और इन आंकड़ों पे ध्यान रखना जरूरी है। देश में अब तक हुए 17 आम चुनावों में मतदान का प्रतिशत घटता बढ़ता रहा है। आइए जानते हैं कि मतदाताओं ने अपनी भागीदारी किस तरह से दर्ज कराई। तो उस आंकड़ों के आधार पर ये चीजें समझाने का प्रयास किया गया है। बिहार का विकास मोदी की गारंटी है, प्रधानमंत्री। तो उनकी गारंटी की वजह से हम ही नहीं कह रहे हैं कि न्यूज को पढ़ना है। वो जो अनुदान देते हैं ना आंकड़ों में, उस अनुदान का आंकड़ा ध्यान रखना है। ठीक है, 27.34 हजार करोड़ बिहार में होगा खर्च। ठीक है, तो इस नमामि गंगे के तहत लगभग 2188 करोड़ से 12 परियोजनाओं का उद्घाटन, और उसमें देखिए कई जिलों का इसमें नाम दिया है, है ना। रेलवे परियोजनाओं पे भी क्या बात चल रहा है, कहाँ कहाँ शिलान्यास किस किस चीज का हो रहा है, नई परियोजनाओं से सिमट जाएंगी दूरियां, इत्यादि सब पढ़िए। स्पेशल बिहार के तौर पे इस न्यूज से हो सकता है कि 2-3 प्रश्न यहां से बन जाए। हम इसलिए पढ़ के नहीं सुना पाते एक एक पॉइंट्स को क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा। हम आपको न्यूज के प्रति क्या करते हैं, जागरूक करते हैं। ठीक है, कि इन न्यूज को आप जरूर ध्यान में रखें। ठीक है, ऐसा नहीं कि मोदी की गारंटी शब्द आपसे पूछने वाला है।
है ना। आपको बस उनके द्वारा दिया गया अनुदान या जो जिन जिन परियोजनाओं पे काम हो रहा है, जो बॉक्स में आप देख रहे हैं, इन सब पे विशेष ध्यान, एक एक पॉइंट्स को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि बिहार में क्या क्या चल रहा है और कितना कहाँ पे कैसा पैसा खर्च किया जा रहा है, ठीक है। 6 नदी बेसिन प्रबंधन के लिए 12 संस्थाओं के साथ करार, ये भी न्यूज पढ़ेंगे। देश को जल समृद्ध बनाने की दिशा में सरकार ने एक और महत्वपूर्ण पहल की है। भविष्य की राह में कई चुनौतियां होंगी, लेकिन देश में तेज रफ्तार से नदी बेसिन प्रबंधन पर प्रगति से जल समृद्ध भारत का सपना जल्द साकार होगा। इतना ही नहीं, विश्व के कई देश नदी बेसिन प्रबंधन के लिहाज से भारत की ओर देखेंगे। तो इस न्यूज को भी आपको पढ़ने की आवश्यकता है। इस परियोजना के तहत क्या किया गया है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा, पेरियार नदी के बेसिन प्रबंधन में मौजूद हालात का आकलन और प्रबंधन योजना के लिए जरूरी शोध निगरानी। अब इसमें से प्रश्न पूछ दे, गोदावरी बेसिन, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा, पेरियार बेसिन में कोई अभ्यारण्य तो होगा, इस बेसिन में कोई मिनरल्स तो होगा, कोल हो सकता है, बॉक्साइट हो सकता है, इत्यादि जो भी हो सकता है। वो मैपिंग के आधार पर, इस नदी बेसिन के आधार पर उन चीजों को देख सकते हैं। जैसे हाल ही में पूछा आपके BPSC में सवाल कल दिखा ही रहे थे आप लोगों को UPSC वाले बैच में कि सोन नदी, महानदी और एक और नदी थी दामोदर नदी, घाटी जो है किस माइंस के लिए जाना जाता है, किस मिनरल्स के लिए जाना जाता है, सब था ना, तो खनन के लिए, तो कोयला खनन के लिए, ये सब घाटी में कोयला। तो उसी प्रकार से इन नदियों के घाटी में कई अभ्यारण्य हो सकते हैं, कई खनिज तत्व के लिए भी ये केंद्रित हो सकता है। तो अगर आप चाहेंगे तो इन नदियों को ध्यान में रख के अपने एटलस में जाके, है ना, उन एलिमेंट्स, उन तत्वों का संज्ञान ले सकते हैं जो इन बेसिन में क्या होंगे, पाए जाते होंगे, और उस तरह से ऑब्जर्व करेंगे तो क्वेश्चंस क्या होंगे, बनेंगे। तो इसलिए आप गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा और पेरियार नदी बेसिन पे आप अपने तरीके से भी काम कर लीजिए, ठीक है, तो कर लेंगे आप। और इस तरीके से इतना ही न्यूज है आज।